हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो आज की जो रीडिंग है ये हम करने वाले हैं, देखेंगे हम आज के अपनी इस रीडिंग में कि आपके जो पार्टनर हैं KYA WO AAPSE BAAT KARNEEIN INTRESTED HAIN, ठीक है। तो ये हमारा रीडिंग का आज का टॉपिक रहने वाला है, ठीक है। सो जनरल रीडिंग होगी, कलेक्टिव रीडिंग होगी, आपको पता है। और आपको क्या करना है, आपको करना है चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, ठीक है, अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली मेंबर के साथ शेयर भी कीजिए, ठीक है। तो आज जो है हम करने वाले हैं ये रीडिंग, और जनरल रीडिंग होगी, कलेक्टिव रीडिंग होगी, ओके। और जिनके साथ भी रीडिंग रेजोनेट करती है, प्लीज़ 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 फिर से कह रही हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। <laughs> ठीक, चलिए सबसे पहले करेंगे हम हीलिंग। हीलिंग करने से पहले मैं आपको कुछ बताना चाहती हूँ। क्या बताना चाहती हूँ? ब्रेसलेट के बारे में और रोलर के बारे में, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं कि ब्रेसलेट के क्या बेनिफिट्स हैं। चलिए बात करते हैं स्टोन्स की, यानी कि ब्रेसलेट की। तो आज जो है मैं आपको बताने वाली हूँ ब्रेसलेट के बारे में। आप लोग पूछ रहे थे ना ब्रेसलेट का क्या लाभ है, कौन सा ब्रेसलेट अवेलेबल है आपके पास। तो ये है सिट्रीन, ठीक है, सिट्रीन ब्रेसलेट है ये। और ये जो ब्रेसलेट है इसके पहनने के लाभ ये हैं कि आपका माइंड फोकस करता है ये, ठीक है। अगर आपको पुखराज धारण करना है, पुखराज की तरह आप ये धारण कर सकते हैं। पुखराज यानी कि मैरिज से रिलेटेड, जॉब से रिलेटेड, बिजनेस से रिलेटेड प्रॉब्लम के लिए धारण किया जाता है। तो अगर आप ये जो है सिट्रीन, ठीक है, सिट्रीन अगर आप धारण करते हैं तो उतने महंगे स्टोन्स जो है ना आपको धारण करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो सिट्रीन जो है आपको जॉब में, करियर में, स्टडी में, है ना, और आपके मैरिज में ये बहुत ज़्यादा इफेक्ट दिखाता है। तो आप ये ले सकते हैं, ये नेचुरल है, ठीक है। ये ऑरेंज कलर में भी एक आता है, लेकिन वो नेचुरल नहीं होता है, थोड़ा सा ऑरेंज टाइप का होता है, तो वो नेचुरल नहीं होता है। ये नेचुरल है, ठीक है, ये नेचुरल सिट्रीन है, इसके ज़्यादा बेनिफिट आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो ये है फर्स्ट ब्रेसलेट। सेकेंड ब्रेसलेट है मेरे पास यहाँ पे ग्रीन एवेंचुरिन, जो कि डिज़ाइन में अवेलेबल है मेरे पास, ठीक है। ये डिज़ाइन में आपको अवेलेबल है, जो कि आपके हैंड के साइज का है। जैसे कि मैं आपको पहन के दिखा रही हूँ, ये है ना, ज़्यादा ढीला नहीं है, ठीक। तो ये जो है ग्रीन एवेंचुरिन जो ब्रेसलेट है ये भी फोकस के लिए है। अगर आपके अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस की कमी है, स्टडी करते हो, स्टडी में भी फोकस नहीं बन पाता है, हेल्थ इश्यूज रहते हैं, आंखों से रिलेटेड प्रॉब्लम है, ठीक है। मेनली मैं ये हेल्थ इश्यूज जॉब के लिए भी देती हूँ ये इसको मैं, ठीक है, यानी कि देख करके मैं देती हूँ किसको क्या सूट करेगा।
ठीक है। तो ये जो है आपके जॉब के लिए भी है, जिनको जो है एस्ट्रोलॉजर्स बोलते हैं कि आप पन्ना धारण कर लीजिए, यानी कि अगर आपको बात करने में प्रॉब्लम होती है तो आप ये जो है धारण कर सकते हैं, ठीक। ग्रीन एवेंचुरिन जो कि आपको जो है बहुत ही अच्छा रिजल्ट दिखाता है, बहुत ही अच्छा, इससे सेल्फ कॉन्फिडेंस आता है, आपकी हेल्थ के जितने भी इश्यूज़ हैं ये ख़त्म कर सकता है, ठीक। ये जो है आप अपने लिए ले सकते हो, अपने किसी दोस्त के लिए ले सकते हो, अपने जो है परिजन के लिए ले सकते हो, पेरेंट्स के लिए ले सकते हो। तो हेल्थ इश्यूज़ के लिए मैं ये देती हूँ, ठीक है। ये है रोज़ क्वार्ट्ज, ठीक है, ये है रोज़ क्वार्ट्ज, ये और ये देखो दोनों ही हैं। तो ज़्यादातर लोगों को जो है मैं ये देती हूँ, बहुत कम लोगों को ये देती हूँ, क्योंकि मैं चेक करती हूँ कि किसके ऊपर कौन सा प्रभाव ज़्यादा डालेगा, ठीक है, तो उसके अनुसार से मैं देती हूँ, ठीक है। तो ये भी आपको आपके हैंड के साइज का ही मिलेगा, जैसे कि मैं पहन के दिखा रही हूँ, ये देखो मेरे हैंड के साइज का है, मेरे हाथ पतले हैं तो मेरे हैंड के ये साइज का है। अगर आपका हाथ मोटा भी है या अगर आप इसमें प्लेन चाहते हैं तो वो भी आपके लिए अवेलेबल है मेरे पास, ठीक है। तो ये आप, मैं जो भी ब्रेसलेट दूंगी एक्टिवेट करके देती हूँ, ठीक है। जो भी ब्रेसलेट लोगे आप, मैं एक्टिवेट करके ही देती हूँ। ये जो ब्रेसलेट है आपका, ये ब्रेसलेट है आपकी लव लाइफ के लिए, ठीक है, आपका लव रिलेशनशिप सुधारने के लिए, आपकी हीलिंग के लिए, ठीक है। और मैं एक ये हार्ट चक्रा के लिए जो है ये ब्रेसलेट है, ठीक है, हार्ट चक्रा को भी ये हील करता है ग्रीन एवेंचुरिन, ठीक है। और ये जो है रोज़ क्वार्ट्ज, ये आपके लव रिलेशनशिप को अच्छा करता है, आपके दोस्तों के साथ आपका रिलेशन अच्छा करता है, आपके पेरेंट्स के साथ अच्छा करता है, मतलब एक अजीब सी एनर्जी आने लगती है, एक पॉजिटिविटी आने लगती है आपके अंदर, आपको सेल्फ कॉन्फिडेंस आने लगता है, आपको लगता है कि हाँ दुनिया कितनी प्यारी है, बहुत ही अच्छा सा रिजल्ट इसका देखने को मिलता है, ठीक है। तो अगर आप लेना चाहते हैं अपने पार्टनर के साथ रियूनियन के लिए, अपने रिलेशनशिप को स्ट्रांग बनाने के लिए, तो आप ये ले सकते हैं। इसमें जो है मेरे पास पेंडेंट भी आपको मिल सकता है, रिंग भी मिल सकता है, ठीक है। तो आपको ये जो है अगर आप लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, ठीक है। ब्रेसलेट अगर कोई नहीं पहनना चाहता तो रिंग का जो है स्टोन मैं दे दूंगी, ठीक है, वो आप लोग रिंग बनवा के पहन सकते हैं, या पेंडेंट का जो है ना, पेंडेंट के साइज का जो है मैं आपको स्टोन दे दूंगी जिससे आप पेंडेंट बनवा सकते हैं, ठीक है। ये सेम वही है, तो मैंने आपको पहले कहा कि हाँ मैं देख के देती हूँ कि हाँ किसके ऊपर क्या इफेक्ट डालेगा कौन सा, ठीक है। यह है सेवन चक्रा ब्रेसलेट। सेवन चक्रा ब्रेसलेट जो है आपका, आपको पता है कि आपके हमारे शरीर में सेवन चक्रा होते हैं, ठीक है। तो हर चक्रा को हील करने के लिए इसमें सेवन चक्रा जो है स्टोन डाला गया है, ठीक है। हर एक चक्र हमारा हील होगा, कोई एक चक्र जो है हमारा बाकी नहीं रहेगा, जिससे हमारे अंदर पॉजिटिविटी आएगी, जितने भी ब्लॉकेजेस हैं वो ख़त्म होंगे और हमारा, ठीक है, हमारी हीलिंग होगी, बहुत ही अच्छी तरीके से हीलिंग होगी। तो सेवन चक्रा ब्रेसलेट आपको लेना चाहिए। आपको इससे नज़र का भी जो है बचाव होगा। आपको हर एक चीज़ के लिए, आप ऑलराउंडर अगर चाहते हो ना तो आप ये ले सकते हो, ठीक है, ये सेवन चक्रा का ब्रेसलेट ले सकते हो। और ये है मनी से रिलेटेड प्रॉब्लम, यानी कि इस पे देख लो मनी के यहाँ पे रेकी सिंबल बने हुए हैं, ठीक है। तो ये मनी से रिलेटेड प्रॉब्लम के लिए है, money, business, career, job, prosperity, health, wealth, है ना, हर एक चीज़ के लिए है ये ब्रेसलेट। ये ब्रेसलेट से आपको नज़र नहीं लगती है, निगेटिविटी नहीं आती है। अगर निगेटिविटी है भी तो ये ख़त्म कर देता है ब्रेसलेट, ठीक है। तो अगर आप ये ब्रेसलेट लेना चाहते हैं तो दिए गए व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट करके बुकिंग को कंफर्म करवा सकते हैं। साथ ही साथ मेरे पास अवेलेबल है आप लोगों के लिए जाप माला, जो कि मैं मंत्र बताती हूँ, तो मैं मंत्र जो है बताती हूँ और इस माला से जाप करने के लिए बोलती हूँ, ठीक है। तो इस माले का आप लोग उपयोग कर सकते हैं। ये माला भी मैं अभिमंत्रित करके देती हूँ, तो अगर आपको चाहिए तो आप सेम दिए गए व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट करके बुकिंग को कंफर्म करवा सकते हैं, ठीक है। तो ये थी कुछ जानकारी आप लोगों के लिए। मिलते हैं फिर अगली रीडिंग में। रीडिंग में नहीं, चलिए रीडिंग स्टार्ट करते हैं। तो आप लोगों ने देखा कि ब्रेसलेट के क्या बेनिफिट हैं। अगर आपको चाहिए तो दिए गए व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट करके बुकिंग को कंफर्म करवाइए, ओके। इसके साथ ही अगर आप मुझसे पाम रीडिंग लेना चाहते हैं या कुंडली रीडिंग लेना चाहते हैं, आप लोग बेझिझक होकर के कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए करते हैं अब हीलिंग। अपनी हीलिंग करेंगे, उसके बाद हम रीडिंग को स्टार्ट करेंगे। ओम शांति। चलिए हो गया हीलिंग, ठीक है। चलिए अब हम करते हैं रीडिंग को स्टार्ट, ठीक। अब आप अपने पार्टनर के ऊपर फोकस कीजिए और देखिए हम रीडिंग करते हैं। प्लीज गाइड करें।
जो भी मेरे व्यूवर्स हैं, क्या उनके पार्टनर उनसे बात करने में INTRESTED हैं या नहीं है? प्लीज़ मुझे गाइड करें एंजल्स। ओके, चलिए देखते हैं। ओके, ठीक है, देखते हैं हम क्या है एनर्जीज। आपके जो पार्टनर हैं वो आपसे बात करने में INTRESTED हैं या नहीं है। बॉटम ऑफ द डेक देख लेते हैं। तो यहाँ पे है चैरियट की energy, bottom of the deck. Okay, तो आपके जो पार्टनर है ना आपसे बात करने में INTRESTED हैं, ठीक है। यहाँ पे जो उस तरीके से एनर्जी आई है बॉटम ऑफ द डेक, वो कार्ड मुझे क्लियरली बता रहा है कि आपके पार्टनर INTRESTED बहुत ज़्यादा हैं आपसे बात करने में, ठीक है। बहुत ज़्यादा इनके अंदर जो है ना वो बेचैनी होती है आपसे बात करने की, आपसे ये मतलब एक जो अट्रैक्शन होता है ना वो अट्रैक्शन है इस पर्सन को, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है। चलिए डिटेल में मैं बताऊंगी, बट थोड़ा सा पेशेंस रखिए। सारे कार्ड्स हम निकालेंगे, उसके बाद मैं आपको बताती हूँ क्या है कैसा है। Five of pentacles, ace of swords, the wheel, two of cups and है मेरे पास एट ऑफ वैंड्स। ओके, ठीक है, तो यहाँ की एनर्जी क्या बता रही है? यहाँ की एनर्जी के अनुसार से मुझे नजर आ रहा है आपके कार्ड्स में कि आपके जो पार्टनर हैं, ठीक, यहाँ पे आपके जो पार्टनर है ना, यहाँ के एनर्जी के अनुसार से साइन बता दूं तो Aries, Leo, Sagittarius, Taurus, Virgo, Capricorn, Cancer, Scorpio, Pisces and है मेरे पास जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस। सारे एलिमेंट्स हैं, सारे साइन अवेलेबल है। तो यहाँ पे जो कार्ड है वो बता रहे हैं कि आपके पार्टनर को आपके प्रति अट्रैक्शन तो बहुत ज़्यादा हो रहा है, बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन हो रहा है और ये पर्सन को समझ में नहीं आ रहा है कि अपने जो फीलिंग्स हैं, जो इमोशंस हैं, जो अट्रैक्शन है, इसको ये कंट्रोल कैसे करे, ठीक। क्योंकि यहाँ पे जो है ना ये पर्सन बार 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 यही सोच रहे हैं कि आप जो है, ठीक है, आप जो है आपके पास ऑप्शंस अवेलेबल हैं, आप कंफ्यूज हो और आप जो है ना यहाँ पे इस पर्सन को चूज नहीं करोगे, ठीक।
ये पर्सन जो है फाइव ऑफ पेंटिकल्स के एनर्जी में है, यानी कि ये पर्सन होपलेस हो चुके हैं, ये पर्सन एकदम से परेशान हो चुके हैं। ये पर्सन पहले अपने रिलेशनशिप के लिए बहुत ज़्यादा सीरियस हुआ करते थे, बहुत ज़्यादा सीरियस हुआ करते थे, लेकिन उस टाइम जो है इस पर्सन ने ही गलती की और इस पर्सन की गलती की वजह से आप दोनों का रिलेशनशिप यहाँ पे आ चुका है। ठीक है, यहाँ पे मुझे ये भी दिख रहा है कि आपके जो पार्टनर हैं आपको लेकर के यहाँ पे बहुत कुछ करना चाहते हैं, आपके साथ रिलेशनशिप को कंटिन्यू करना चाहते हैं, लेकिन ये पर्सन कंटिन्यू नहीं कर पा रहे हैं, ये भी प्रॉब्लम है। तो यहाँ ये भी है कि आप दोनों के रिलेशनशिप में यहाँ पे काफ़ी टाइम से ये जो है ना नो कांटेक्ट चल रहा है और नो कांटेक्ट की वजह से यहाँ पे रिलेशनशिप और बिगड़ता हुआ चला जा रहा है। ठीक है, मुझे यहाँ पे ये भी है दिख रहा है कि आपके जो पार्टनर है ना, यहाँ पे एकदम से जो एक होता है ना कि समय बदलने का इंतज़ार है ना, तो समय बदलने का इंतज़ार भी जो है ना आपके जो पार्टनर हैं वो करते हुए दिखते हैं। मुझे ये पर्सन समय के चेंज होने का जो है वेट कर रहे हैं, दिख रहा है, और ये पर्सन समय बदलेगा तभी जो है ये पर्सन एक्शन भी लेंगे और डिसीजन भी लेंगे। ठीक, यहाँ पे क्लियर कार्ड्स बता रहे हैं कि आपके जो पार्टनर हैं इनके सपने हज़ार हैं, बहुत कुछ करना चाह रहे हैं लेकिन कर कुछ नहीं पा रहे हैं। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं किसी ना किसी वजह से जो है ना आप दोनों के बीच में यहाँ पे इश्यूज बन रहे हैं। देखो ये पर्सन को आपसे जो है ना आपके प्रति इनको सेक्सुअल अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा है, ये पर्सन की फीलिंग्स बहुत ज़्यादा है आपको लेकर के। यहाँ पे एक जो होता है ना कि हाँ सेक्सुअली बहुत अट्रैक्ट होते हैं, बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं ये पर्सन आपके तरफ। और ये पर्सन जो है ना इस रिलेशनशिप में जो है बढ़ना तो बहुत जल्दी चाहते हैं इस रिलेशनशिप के रिगार्डिंग, और इस रिलेशनशिप के रिगार्डिंग कुछ ना कुछ एक्शन भी लेना चाहते हैं लेकिन ले नहीं पा रहे हैं। ठीक है, यहाँ पे दिख रहा है। हालांकि ये पर्सन जो है ना यहाँ पे बहुत अच्छी सी शुरुआत करना चाहते हैं, बहुत पैशन हो, बहुत पैशन है इनके दिल में, बहुत पैशनेट होकर के ये सब कुछ करना चाहते हैं। तो यहाँ पे एनर्जी दिख रही है कि ये पर्सन टू ऑफ कप्स की एनर्जी में है, यानी कि आपके साथ अपने रिलेशनशिप को है ना कंटिन्यू करने में बहुत INTRESTED हैं। और ये पर्सन आपसे प्यार भी बहुत दिल से करते हैं, दिल से प्यार वाली फीलिंग्स मुझे नज़र आ रही है इस पर्सन की। ये पर्सन के अंदर जो है ना वो भावना है, वो फीलिंग्स, वो इमोशंस जो कि ये पर्सन शायद किसी से नहीं बता पाएंगे, वो वाली फीलिंग्स जो है ना आपके लिए है इनके दिल में। इनका प्यार रियल है, ये पर्सन आपसे प्यार करते हैं और ये पर्सन आपसे बात करने में INTRESTED भी हैं because of eight of wands.
है ना। तो एट ऑफ वैंड्स का कार्ड क्लियर बता रहा है कि आपके पार्टनर को तो शुरुआत करनी है, ठीक है, लेकिन वही है कि अब जो है आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप क्या करना चाहते हो क्या नहीं। हालांकि ये पर्सन किसी ऐसे पर्सन से भी बात करते हुए दिख रहे हैं जो कि आप दोनों के रिलेशनशिप में जो प्रॉब्लम चल रही है उसको बहुत अच्छे तरीके से वो डील कर पाए, बहुत अच्छे तरीके से जो है ना वो उनसे निपट पाए, ठीक है, ये बातें करते हुए दिख रहे हैं। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके जो पार्टनर हैं यहाँ पे देखो यहाँ पे ऐसा है ना कि आपके पार्टनर के अंदर वो पावर है, वो क्षमता है जिसे वो किसी को भी कंट्रोल कर सकते हैं। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है, ये पर्सन जो है ना, ये पर्सन किसी को भी कंट्रोल कर सकते हैं, इनके अंदर ये फीलिंग्स मुझे नज़र आ रही हैं, ठीक। यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि आपके पार्टनर आपको लेकर के जो है ना बहुत अच्छे तरीके से एक जो होता ना कि मेंटली है ना, मेंटली प्रिपेयर हो जाना, तो वो पर्सन का मुझे दिख रहा है कि हाँ ये पर्सन मेंटली प्रिपेयर भी हो चुके हैं कि आपके साथ कब क्या करना है, क्योंकि ये पर्सन माइंड बहुत लगा रहे हैं, मैनिफेस्ट बहुत कर रहे हैं, माइंड बहुत लगा रहे हैं, और ये पर्सन आपके साथ रिलेशनशिप को कंटिन्यू करने में, ठीक है, पीछे नहीं हटेंगे। ये पर्सन का ये भी है कि ये पर्सन पीछे नहीं हटने वाले हैं, मुझे यहाँ पे पूरी तरीके से दिख रहा है। चलिए कुछ और कार्ड्स निकालेंगे हम, प्लीज मुझे गाइड कीजिए एंजल्स। सिक्स ऑफ कॉइन्स, एकदम से ये पर्सन अपना हंड्रेड परसेंट देने वाले हैं, यानी कि ये पर्सन आपसे बात करने वाले हैं। अब इस रिलेशनशिप में जो भी इश्यूज रहे हैं, जो भी प्रॉब्लम रही है, उसको ख़त्म करने के बारे में जो है ना ये पर्सन बातें करने वाले हैं आपसे। ये पर्सन बातें करेंगे और खुल के बात करने वाले हैं, पूरी तरीके से एनर्जी में यही दिख रहा है मुझे। टावर की एनर्जी है। देखो ये पर्सन को अलग नहीं होना है आपसे, ये पर्सन को दूर रह करके कुछ नहीं करना है। दूरी तो यहाँ पे है ही नहीं, मतलब कि दूरी होनी ही नहीं चाहिए आप दोनों के बीच में, ऐसा इस पर्सन की फीलिंग्स है, इस पर्सन के इमोशंस है। ये पर्सन जो है ना, ये पर्सन के दिल में दिमाग में बस एक ही चीज़ बनी हुई है क्या, तो ये पर्सन जो है ना आपको लेकर के पूरी तरीके से एक जो एनर्जी होती है ना कि हाँ श्योरिटी वाली एनर्जी है ना, तो वो वाली एनर्जी मुझे दिख रही है इस पर्सन की। एस ऑफ कप्स की एनर्जी है। एस ऑफ कप्स में दिख रहा है कि हाँ ये पर्सन जो है ना आपके साथ बहुत बेहतरीन से शुरुआत करना चाहते हैं, ऐसी शुरुआत करना चाहते हैं जैसा कि आपने सोचा भी नहीं होगा, ठीक है, ऐसी शुरुआत जहां से आपने सोचा भी नहीं होगा वैसी शुरुआत ये पर्सन करना चाहते हैं। आपको कमिटमेंट देना चाहते हैं, कमिटमेंट दे करके इस रिलेशनशिप में जो होता है ना कि हाँ आगे बढ़ना, वो आगे बढ़ते हुए ये पर्सन का मुझे दिख रहा है। ये पर्सन आगे बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे। टू ऑफ कॉइन्स, ये पर्सन जो है ना अपनी फीलिंग्स अपने इमोशंस को यहाँ पे यहाँ पे स्टेबल नहीं कर पा रहे हैं। ये इनका रह रहा है, कभी हाँ कभी ना, क्या करना है क्या नहीं करना है, है ना। लेकिन यहाँ पे ये भी है कि हाँ ये पर्सन को जो है ना एक डिसीजन तो है इनका कि हाँ बढ़ना है तो बढ़ना है, ठीक है। लेकिन वही है कि टाइम पीरियड सही नहीं है इनके अनुसार से, इनको लग रहा है कि और बेहतरीन टाइम आ सकता है और अच्छा टाइम आएगा, तब हम एक्शन लेंगे, तब हम कोई डिसीजन लेंगे, तब उसका कुछ परिणाम निकलेगा, है ना। तो ये जो है ना मैं आपको बताना चाहूँगी कि अगर आप जो है इस तरीके से अपने आप को मेंटेन रखोगे, जिस तरीके से आपने मैनिफेस्ट किया है उस तरीके से अगर आपने मैनिफेस्ट किया, आगे कंटिन्यू किया, यानी कि ये जो ब्रेसलेट है इसका भी यूज़ किया आपने, तो ये आपको जो है आपके लव रिलेशनशिप में सक्सेस ज़रूर दिलाएगा, ठीक है। क्योंकि आप दोनों के रिलेशनशिप में यहाँ पे प्रॉब्लम चल रही थी और चल रही है। The wheel of fortune का कार्ड है, देखो the wheel of fortune का card and the wheel of fortune का कार्ड, एकदम से मैंने कहा ना कि समय बदलेगा, ठीक है, समय बदलेगा, समय बदलने के लिए ही होता है और समय जो है ना बदलेगा और आपके और आपके पार्टनर के बीच में जो आप दोनों का रिलेशनशिप है ये बहुत स्ट्रांग होगा, बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग, वैसा स्ट्रांग जैसा कि आपने सोचा भी नहीं होगा, ठीक है। तो मैं आपको यही कहूँगी कि देखो आप दोनों का रिलेशनशिप बहुत अच्छा है और आप दोनों इस रिलेशनशिप में बहुत आगे भी बढ़ोगे, ठीक। चलिए एस ऑफ सॉर्ट्स की एनर्जी है, एस ऑफ सॉर्ट्स यहाँ पे भी है, एस ऑफ सॉर्ट्स यहाँ पे भी है, यानी कि आपके जो पार्टनर है पूरी तरीके से ये माइंड अपना प्रिपेयर कर चुके हैं कि आपके साथ रिलेशनशिप को कंटिन्यू करना है एंड नाइन ऑफ, ऑफ कॉइन्स आपके साथ ही आगे बढ़ना है इस पर्सन को, ठीक है। आपसे बात करना है इस पर्सन को, पूरी तरीके से बात करके तभी इस पर्सन के दिल और दिमाग को जो है ना आराम मिलने वाला है, चैन मिलने वाला है। मैं आपको यही कह सकती हूँ कि आपके जो पार्टनर है आने वाले टाइम पीरियड में आपके सामने आकर के अपना सर झुका करके आपसे माफ़ी भी मांग सकते हैं, ठीक है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके जो पार्टनर है ना आपके लिए बहुत ज़्यादा फीलिंग्स रखते हैं, इमोशंस रखते हैं। तो मैं कहूँगी कि आपके पार्टनर अपने आप को कितना भी इनसिक्योर क्यों ना फील करे दूसरों से, लेकिन ये पर्सन का दिख रहा है कि ये पर्सन को आपके ऊपर ट्रस्ट है और ये पर्सन के दिल में आप हो, ठीक है। और आप हो तो इसका मतलब ठीक है, सब कुछ ठीक है, ठीक। तो मुझे यहाँ की एनर्जी के अनुसार से ये दिख रहा है। बात करते हैं कि ये पर्सन बात करेंगे तो कब तक बात करेंगे। तो बात करने की एनर्जी अगर मैं देखूँ ना तो मुझे यहाँ पे जो दिख रहा है नंबर टू दिख रहा है, two days, two weeks, two month, ठीक है। यहाँ पे दिख रहा है कि इतना टाइम पीरियड लगेगा आपके पार्टनर को आपसे बात करने में। सो, आपको पेशेंस रखना चाहिए। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि हाँ आपके पार्टनर आपसे बात ज़रूर करेंगे, बट आपको भी अंदर से पॉजिटिव रहना होगा और अंदर से आपको बहुत स्ट्रांग रहना पड़ेगा, तब जाके जो है ना कुछ चीज़ें यहाँ पे सॉल्व होती हुई दिख रही हैं मुझे, ठीक है। सो ओवरऑल एनर्जी में ये रही। मैं आपको रोलर के बारे में बता रही थी ना, मैं आपको दिखा देती हूँ रोलर, ठीक है।
रोलर, ये देखो, यही है रोलर जो स्किन के लिए आता है और इससे स्किन टाइट होती है। स्किन पे आप मसाज कर सकते हो, स्किन रोलर है ये, ठीक है। दोनों तरफ से आप ये मसाज कर सकते हो, तो आप इसको ले सकते हो स्किन प्रॉब्लम के लिए, ठीक है। तो चलिए फिर करते हैं रीडिंग को ख़त्म, मिलते हैं फिर अगली रीडिंग में। तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। Bye bye.